बॉलिवुड एक्ट्रेस सोनाली बेंद्रे बहल इन देनों न्यू योर्क में हाई ग्रेड कैंसर की बीमारी का इलाज करा रही है जब से सोनाली को कैंसर होने की खबर सामने आई है तब ही से लगातार उनका परिवाद और उनके चाहने वाले उनके लिए लगातार दुआएं मांग रही है वहीं खबरों की माने तो हाल ही में सोनम की ननत और कोल्टी बहल की बेहन श्रिष्टी आरिया ने बताया है कि उनकी भावी सोनाली की तब्यत कैसी है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उन्होंने एक वेबसाइट से बाचीत में ये जानकारी दी है कि सोनाली अब पहले से बहतर है और उनकी हालत में सुधार भी हो रहा है वो बताती है कि सोनाली एक मजबूत इंसान की तरह कैंसर से फाइट कर रही है गौरतलब है कि जुलाई महीने की शुरुआत में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिये सोनाली ने इस बात की जानकारी दी थी कि उन्हें कैंसर है सोनाली ने अपने पोस्ट में लिखा था कि कभी कभी जब आपको कोई उम्मीद नहीं होती तो जिन्दगी आपको गूगली देती है हाली की एक रिपोर्ट में ये सामने आया है कि मुझे हाई ग्रेड कैंसर है हमें अब तक इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था मेरा परिवार और मेरे दोस्त मेरे साथ है सभी मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और खयाल रख रहे हैं मैं भागेशाली हूँ और सभी का शुक्रिया करती हूँ इस सबसे लड़ने का इस से बहतर कोई दूसरा तरीका नहीं हो सकता मैं फिलहाल न्यू योर्क में इलाज करवा रही हूँ मैं आशावादी हूँ और रास्ते में आने वाली हर मुसीबत से डट कर लड़ूँगी अब तक के सफर में अपनों के प्यार और सपोर्ट ने मेरी मदद की है इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ सोशल मीडिया पर सोनाली की कुछ तस्वीरें और वीजियो भी सामने आई थी इस वीजियो में सोनाली अपने बाल कटवाती हुई नजर आई वहीं इस दोरान वो भावुक भी हो गई थी ऐसे में उनके पती गोल्डी ने उनको संभाला थोड़े ही दिनों पहले उन्होंने अपने बेटे रनवीर को इस बात की जानकारी दी थी कि उन्हें कैंसर है और इस मुश्किल घड़ी में उनके पती और उनका बेटा दोनों उनके साथ है और लगातार सोनाली का होसला बढ़ा रही है खेर सोनाली के फैंस को वाकई इस खबर से खुशी मिली होगी कि सोनाली अब पहले से बहतर है ऐसे में हम भी यही उम्मीद करते हैं कि वो जल्दी से ठीक होकर वापस लोटे देश और दुनिया की ताजातरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप तक पहुचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट